Hello friends, welcome to my new video. तो आज का वीडियो का हमारा टॉपिक रहेगा, हमारे को arducopter के ऊपर अगर स्टेटस एलईडी लगानी है तो वो हम कैसे लगाएंगे। इससे पहले हम लोग चार वीडियो बना चुके हैं arducopter के ऊपर। पहला वीडियो हमने कैसे स्पीडी बी को फ्लैश किया, और दूसरा वीडियो हमने स्पीडी बी में पूरा सेटअप बनाया arducopter का, और तीसरा वीडियो हमने इसको ऑटोनमसली फ्लाई किया, और चौथे वीडियो हमने ऑप्टिकल फ्लो सेंसर लगाया, और ये फिफ्थ वीडियो है arducopter से रिलेटेड। इसमें हम लगाएंगे स्टेटस एलईडी। तो इसके लिए क्या पैरामीटर्स रहेंगे, तो ये रहा हमारा मिशन प्लानर। इसमें जाएंगे हम लिस्ट के अंदर, पैरामीटर लिस्ट के अंदर। तो सिंपल सा है, इसमें कुछ नहीं करना आपको। अपनी स्टेटस एलईडी का फोर वायर्स होती हैं उसके अंदर, स्टेटस एलईडी के अंदर एक वायर आपको लगानी है एस सी एल में, एस सी एल की एस सी एल में, एस डी एल की एस डी एल में, और फाइव वोल्ट फाइव वोल्ट में, minus negative five volt negative में। तो ये चार वायर, चार वायर आपने जहाँ पर आपका जीपीएस का कंपास की वायर लगी होती है वहाँ ये चारों वायर लगा देनी है। उसके बाद आपने खुल पेज ओपन करना है, फुल पैरामीटर लिस्ट में आपने करना है N T F, N T F आपने चेक करना है, ओपन कर देना है। इसमें आपने करना है N T F L E D type. तो N T F L E D type आपने करनी है 259, 259 आप जैसे ही कर देंगे, राइट पैरामीटर सेव पैरामीटर करेंगे और आपने इसको यहाँ से डिस्कनेक्ट कर देना है। डिस्कनेक्ट करने के बाद आपके पास जो एलईडी आएगी वो आपकी स्टेटस एलईडी ऑन हो जाएगी, और जैसे ही आप क्वाड को ऑन करेंगे वैसे ही एलईडीज़ आपकी सारी ऑन हो जाएंगी, जीपीएस पे ग्रीन हो जाएंगी और अल्टीट्यूड होल्ड पे ब्लू हो जाएगी। तो इस तरह से आप इसको कर सकते हैं। तो ये आज का वीडियो छोटा सा है, इसको आप करके देखिए और आप कमेंट करके बताइए मेरे को आपका ये सेटअप कैसा रहा। Okay, bye bye, thank you. देखो भाई साहब, मैंने कह।